आरिज जोश उत्सा उमांग ये साब मतलब है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथ्यों ये मेरा सोभाग्य है कुछ बात याद आ जाती है जब यहाँ आता हूँ तो 2013 में जब भारती जनता पार्टी ने मुझे प्रधान मंत्री पद्के उमिद्वार के लिए गोशित किया तब तो चुनाव गोशित नहीं हुए थे लेकिन जब मुझे गोशित गया तो मैं राइगड के कीले पर चला गया और कोई भी काम सुरू करने से पहले मैं चत्रप्ति सिवाजी महराज की समाधी के सामने ध्यानस्त होकर उस पवित्र भूमी पर बैठा था और उस समय शत्रप्ति सिवाजी महराज की समाधी स्तल से मुझे जो प्रेनना मिली जो उर्जा मिली उस पवित्र माटी ने मुझे जो आशिरवाद दिये उसी की बदौलत पिछले दस साल उन्ही आदर्सों विचारों को जीने का प्रयास करता हूँ आपके लिए कुछ ने कुछ करने का प्रयास करता हूँ साथियों साताराने छत्रप्ति सिवाजी महराज के सूशासन को देखा है सातारा की ये भूमी शावरिय की भूमी है आज मिलिटरी अप्षिंगे गां हो या सातारा का कोई भी सहिनिक परिवार हो आत्म निर्बर होती भारत की सेनाओ को देखकर वो सबसे ज़्यादा खुश है आज हमारी सेना के पास एक से बढ़कर एक मेडी इन्डिया हत्यार है अब आप ही बताईए भाईयों बेहनों ऐसे काम करके मोदी ने जिनकी दुकाने बंद कर दी वो खुश होंगे क्या वो खुश होंगे क्या हत्यारों के जिन दलालों को कॉंग्रेस की सरकार बहुत अच्छी लगती थी वो कभी भी मोदी की वहवाई करेंगे क्या साथियों मोदी ने सैनिक परिवारों को एक और गारंटी वन रैंक वन पैंशिन की दी थी और मोदी ने ये गारंटी भी पूरी करके दिखाई कोई कैसे भुल सकता है कि कॉंग्रेस ने 40 साल तक सैनिक परिवारों को वन रैंक वन पैंशन ओ आर ओपी उससे बंचीत रखा सरफ 500 करोड रुपिय का जना ये जुन जुना दिखा कर कॉंग्रेस कहती थी ओर ओपी लाएंगे ये आँख में धूल जौकने में इनकी ऐसी मास्टरी है जूठ बोलने में इनकी ऐसी मास्टरी है आज बीजेपी सरकार ओर ओपी के एक लाख करोड रुपिये अब सोचिए वो पांसो का खेल खेल रहे थे पांसो करोड का आज एक लाख करोड रुपिय से जादा अपने पूर्व सैनिकों को दे चुकी है भाई और भेनो देश 1947 में आजाद हुआ कॉंग्रेस ने गुलामी की मानसिक्ता को फलने फुलने दिया पूरी दुनिया चत्रपती सिवाजी महाराज की नव सेना का लोहा मानती थी आज भी विश्व में जब भी नव सेना की दुनिया में चर्चा होती है जो चत्रपती सिवाजी महाराज का नाम लिया जाता है लेकिन इतने सालों तक आजाद भारत की नव सेना के जंडे में अंग्रेजों का निशान था NDA सरकार ने मोदी ने आकर के उस अंग्रेजी के निशान को हटाया हटा करके रुका नहीं मोदी ने तै किया कि जंडे का ताकत तब बढ़ेगी कि हमारी नव सेना के जंडे में अब छत्रपती सिवाजी माराज के पती को स्थान दिया जाएगा और दिया दंके की चोड़ पर दिया हमारी सरकार ने मराटा सेना और द्वारा बनाए गए एतियासिक कीलों को भी यूनेसको की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल करने के लिए नामांकन किया है महराज का लोगड हो सिंदू दूर्ग हो या फिर मराटा सेना और द्वारा बनाया गया तमिल नाडू का तमिल नाडू का जिंजी फोट हो इन सभी को वर्ल हेरिटेज साइट की लीस में लाने का हम प्रयास कर रहे हैं मराठा बिरास्त की शान दुनिया में बढ़ेगी तो हम सब को गर्व होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए गर्व होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए दुनिया में डंका बज़े तो गर्व होना के जिन नहीं होना चाहिए लेकिन कॉंग्रेज को तकलीब होती है कि मोदी ये सब काम क्यों कर रहा है साथियों सातारा ने बाबा साब आम बेड़ कर महत्मा फूले और सावीत्रिवाई फूले के सामाजिक न्याय को गड़ने में बड़ा योगदान दिया है एंडिये सरकार ने दस वर्सों में इसी प्रेणा को सुषासन का आधार बनाया है आप देखिए कॉंग्रेज ने सतर साल में से साट साल देश पर शासन किया लेकिन बाबा साब आम बेड़ का सम्विदान जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होता था तिन सो सत्तर की दिवार बनाई हुई थी आपके आशिरवाद से आपके सेवक मोदी ने आर्टिकल 370 को द्वस्त कर दिया कब्रिस्तान में गाड़ दिया मोदी ने आर्टिकल 370 हटाया आप मुझे बताइए आपको गर्व होता है कि नहीं होता है आपको गर्व होता है कि नहीं होता है तिन सो सत्तर हटा करके देश की सान बढ़ी कि नहीं बढ़ी देश की एकता को ताकत मिली कि नहीं मिली ये गारंटी मोदी ने आपको दी थी और मोदी ने वो गारंटी पूरी कर दी अब जम्मू कश्मीर में मैं जरा जो लोग आरक्षन के नाम पर जूट बोल बोल करके हमारे देश के लोगों को गुम्रा करने में लगे है मैं जरा चूबने वाला एक सवाल उनको पूछना चाहता हूँ इतने आरक्षन के गीत गारे हो क्या जम्मू कश्मीर में रहने वाले आदिवासी जम्मू कश्मीर रहने वाले दलीग क्या वो आरक्षन के हकदार थेग नहीं थे जब देश के दलितों को आरक्षन मिल सकता है देश के आदिवासियों को आरक्षन मिल सकता है तो जम्मू कश्वीर में मेरे दलित भाई बैनों को मेरे आदिवासि भाई बैनों को आरक्षण से बंची क्यों रखा गया संभिधान वहाँ पर लागू क्यों ने किया क्योंकि बोट बेंक की राजनिती आप पर हावी रही है भाई यो बेहनो तिन सो सत्तर हटा कर बाबा साब आम बेड़ करके संभिधान को जम्म कश्मीर में भी लागू कर दिया वहाँ मेरे दलीज भाई बेनों को आरक्षण का अधिकार मिला आदिवासी भाई बेनों का आरक्षण का अधिकार मिला ओबीसी भाई बेनों का अधिकार मिला वो हक मिल रहा है जिन्दुस्तान के हर महिलाओं को मिल रहा है वाज जम्मु कश्मिर में आज जादी के इतने सालों के बाद मिल रहा है बाई और बैनो हमारी सरकार में ही मेरे देश वासियों को मुप्त राशन मुप्त इलाच पक्का घर बिजली पानी अंगिनित सुभिदाएं आखरी वेक्ती तक पहुचाने के लिए मोदी ने अपना पल पल खपाया है और इलाब पाने वालों में जादार कतर कौन लोग है कौन लोग ते जो इन चीजों से बंचित थे इन सारे लाब को पाने वाले सब से जादा मेरे दलीद भाई बेहन है मेरे आदिवासी भाई बेहन है मेरे ओबी सी पिसेड़ परिवार है अब बीजेपी एंडिये की सरकार इन्हें प्रात्पिक्ता दे कर काम कर रही है सांतियों हमारी सरकार नहीं आरच्छन जो पोलिटिकल आरच्छन की बबत्ता है पहले जब अटल जी की सरकार थी तब उसका कारकाल बढ़ा दिया था और जब मोदी को अपने अउसर दिया मोदी ने फुर उस कारकाल को बढ़ा दिया ये हमारा कमिटमेंट है हमने OBC कमिशन को सम्वेदानिक दरजा दिया लेकिन कॉंग्रेस के इरादे क्या है ये हमने करनाटका में देखा है क्या कर रहे चत्रपती सिवाजी महाराज की दर्ती से मैं आपको जगाने आया हूं भाईयो ये क्या खेल कर रहे जड़ा चोग जाएंगे आप सुन करके बारत का समिदान धर्म के आधार पर आरक्षन की मनाई करता है बाबा साब हम बेर कर धर्म के आधार पर आरक्षन की मनाई करते है लेकिन उन्होंने क्या क्या करनाटका में OBC को जो आरक्षन मिला हुआ है 27% उन्होंने रातो रात सभी मुसल्मानों को OBC गोशिप कर दिया एक फत्वा निकाल दिया कागेज पर ठप्पा मार दिया और रातो रात OBC के हग के जो 27% आरक्षन था उस पर से डाका डाला और अधिक्तम उन्ही को दे दिया अब कॉंग्रेस सम्मिदान बदल कर यही फॉर्मूला पूरे देश में लागू करना चाहती है लेकिन कॉंग्रेस और इंडिया गाड़ी वाले कान खोल करके सुन लीजिए जब तक मोदी जिन्दा है जब तक जन्ता जनार्दन का मुझ पर आशिरवाद है दर्म के नाम पर आरक्षन लाने की आपकी कोशिस सम्मिदान को बदलने की आपकी कोशिस मेरे जिन्दा रहते आप नहीं कर पाओगे लिखके रखना साथियों ये 21 सदी टेकनोलोजी डिवन सदी है और मैं स्वयम भी टेकनोलोजी का बहुत बड़ा समर्थक रहा हूँ मैंने सोचल मिडिया का उप्योग हमेशा जन्ता जनार्दन से जूड़ने के लिए किया है आपकी इच्छाओं आकांच्छाओं को जानने के लिए किया है आप तक सरकार का कोई कारकम पहुंच रहा है या नहीं उससे सुधार की गुंजाइच क्या है ऐसी फिर्बे के लिए मैंने सोचल मिडिया का उप्योग किया है लेकिन ताजा घटनाएं परेशान करने वाली है लोग तंत्र पेमी हर व्यक्ति को सर्मशार करने वाली है जो लोग बाजपा से, एंडिये से, मुद्दों के अधार पर, सच्चाई के अधार पर, अपने कार के अधार पर आमने सामने राजनितिक लड़ाई नहीं लड़ पा रहे हैं वो अब सोचल मिडिया पर ठेक वीडियो फ्याला रहे हैं हमारी पार्टी के अलग-अलग नेताओं के आवाज में आर्टिफिशल इंटेलिजनस का उप्योग करके कभी मेरी आवाज कभी हमारे अमिद भाई की आवाज कभी हमारे नड़ा जी की आवाज कभी हमारे मुख्य मंत्रियों की आवाज और जो कभी हमने सोचा भी नहो ऐसे बात के हमारे मुँमें रख करके आग लगाने की कोशिज कर रहे है ऐसी खबरों से ऐसे वीडियो से समाज के अंदर तनाव पैदा करने का शडियंत्र चल रहा है देश में अगर शांती पुन चुनाव चलते रहे तो इनके इरादे कभी भी सफल नहीं हो सकते और इसलिए आने वाले एक महने के अंदर-अंदर देश में कोई बड़ी हरकते करने का इनका इरादा है और मैं मैं एक बड़ी कंबीर तासिन पारोप लगा रहा हूँ समाजी तनाव पैदा करके अन्हूनी गटनाए गटे इसके खेल खेले जा रहे हैं और इसलिए मैं शत्रपदी सिवाजी महराज की सातारा की पवित्र धर्ती से देश वाद्शियों तो कहना चाहता हूँ मिडिया के मेरे साथ्यों को कहना चाहता हूँ कि लोक्तंत्र की भलाई के लिए देश में सुक्षान्ति के लिए देश की एक तवा के लिए किर्पा करके जो भी फेक वीडियो निकलते हैं उनको हम एक्सपोज करें ऐसे कोई भी वीडियो कोई भी तस्वीर आपके वोर्ट से पर आए तो किसी सोशल मीडिया पर दिखे तो मेरा रिक्वेस्ट है पुलिस को जानकरी दे उसको फॉर्वर्ड करने से पहले सोचिए कहीं वो आपका भी नुक्सान कर देगी क्योंकि कानुन बहुत कड़क है और मैं ही चाहता हूँ कि निर्दोस नागरी किसके शिकार हो जाए और इसलिए ये फेक वीडियो इन सब से हमारे समाच को बचाना हमारा दाइक्व है और ऐसे लोकों के विरुद मैं इलेक्शन कमिशन से भी विसेश रुप से रिक्वेस करता हूँ कि आप उनके वर के कठोर कारिवाई करने के लिए कदम बढ़ाएं सरकार पुरी तरह सच्चाई के साथ रहेगी कि मैं देश स्वास्चों को भी स्वाद दिलाता हूँ साथियो हमारे यहां कॉंग्रेस ने स्वास्थ सेवाओं का ये हाल बना रखा था कि जिसको बिमारी हो जाती थी वो बदहाली तक पहुँच जाता था बिमारी को बदकिश्पती मानने के लवा कोई विकल्प बचाई नहीं था गर में किसी को गंबीर बिमारी हो जाती थी तो इलाज में खेत कल्यान तक बिग जाते थे महिलाओं के गहने बिग जाते थे कई कई सो किलो मेटर दूर जाना पड़ता था तब जाकर के कोई एक अस्पतान मिलता था ये हालत बना रखी थी साट सतर साल के कॉंग्रेस के शासन ने लेकिन मोदी ने स्वास्त सेवाओं से जुड़ी परिशानियों को बाग्य के नाम पर नहीं छोड़ा मोदी ने हर देश वास्त को बहतर स्वास्त सेवाओं देने का संकल्प लिया हमने देश में बिश से जादा नए एंस बनाए बहतर स्वास्त सेवाओं का विस्तार करने के लिए हमने बड़ी संख्या में मेडिकल कॉलेज खोले 2014 में देश में करीब पचास हजार MBBS की सीटे थी पचास हजार डॉक्टर निकलते थे आज हर साल एक लाग से जादा MBBS डॉक्टर्स पढ़ करके निकल रहे है ये डॉक्टर छोटे सहरो ग्रामी लिलाकों में भी इलाज का बड़ा माज़्यम बन रहे आईश्मान आरों के मंदिरों के घरिये आज गाउम गाउमे स्वात्न सिवाओं का विस्तार हो रहा है यहाँ सातारा में लगबग चार सो से ज़्यादा आईश्मान आरों के मंदिर बने है अस्पतालों के बहतन नेटवर्क के अलावा गरीब और इलाज का बोज ना आए उन पर मुसिबते न जेली पड़े ये मोदी ने इसकी गारंटी दी यहाँ साथ आराव है पंदरा से जादा जन अवसदी केंद्रो पर 80% डिसकाउंट से दवाईया मिल रही है जो दवाई 100 रुपे की किमस है वो सर्फ 20 रुपे में बिलती है आज करोडों लोगों के पास 5 लाख रुपे मुप्त इलाज का अवश्मान काड है और मैंने एक और गारंटी दी है आप गरगर तक पहुँचाना किसी भी परिवार में किसी भी जाती वर्ग विशेज कोई भी परिवार आपके घर में सत्तर साल की उपर के कोई जो भी व्यक्ति होंगे अब उनकी बिमारी का खर्चा जो आपको करना पड़ता है अब वो खर्चा आपको नहीं करना पड़ेगा यह आपका बेटा मोदी करेगा ज्याने कोई गरीब हो मद्यम वर्चे हो या उच्च वर्चे हो अगर सत्तर वर्चे उपर का है तो आविश्मान योजरा के दाइरे में आएगा और उसको लाब मिलागा भाई और बैनो सत्ता को अपने खानदानी जागीर समझने वाले आपकी इस तकलिफ को कभी नहीं समझ सकते यह चिंता वही कर सकता है जो आपके बीच रहा हो जिसने आपकी तकलिफों को देखा हो जिसने आपकी तकलिफों को जीया हो साथियों कॉंग्रेस सरकार का रवया गरीबों को लेकर क्या होता था इसका अंदाजा आप उनकी नीतियों से लगा सकते हैं आज हमारी सरकार असी करोड जरुरत मंदों को हर महिने मुपतानाज देती है और जब से कोरोना आया तब से चालू किया और आने वाले पांच साल की भी गारणटी दी है एक भी नए पैसा लिए बिना मुपतानाज देते हैं लेकिन जब कॉंग्रेस की सरकार थी तब लाखो टन अनाज सरकार के गोदामों में सडता था पानी में भिकता था और कॉंग्रेस सरकार उसे गरीबों को देने को तयार नहीं थी मना कर दिया था इतना ही नहीं सुप्रिम कौट ने कहा था सुप्रिम कौट ने हस्त छेफ किया था और सुप्रिम कौट ने कहा था कि कॉंग्रेस सरकार अनाज गरीबों में बाटे लेकिन तब कॉंग्रेस सरकार के पुदान मंत्री डॉक्टर मनमोंची जी ने क्या कहा आपको सुन करके चौग जाएंगे उन्होंने कहा था कि सुप्रीम कौट इस मामले में दखल न दे यानि अनाज सडता है तो सडे गरीब भुग से मरता है तो मरे लेकिन कॉंग्रेस सरकार गरीबों को अनाज देने को तैयार नहीं थी ये कॉंग्रेस की असमवेदन सिल्टा थी और इसलिए ही आज जब मैं 80 करोड जरुरत बंदों को मुप्त राशन दे रहा हूं तो कॉंग्रेस को सबसे जादा दिक्कत होती है भाई और बहनों तुष्टी करण के आगे गुटने टेट चुकी कॉंग्रेस ने एक और बड़ी गोशना खतरनाग गोशना की है ये कॉंग्रेस कह रही है आपके खेट आपके घर आपके परिवार में माता और बेहनों के गहरें उनके मंगल सुत्रा कॉंग्रेस कहती है अब एक्सरे करेंगे एक्सरे आपके लोकर में क्या पड़ा है एक्सरे करके देखेंगे याने गर गर छापा मारी करेंगे और आपकी संपती जब तक करेंगे एक लिमिट से उपर आपके जो भी है उसको लूटने का कॉंग्रेस सरकारी रादा रखती है और उनकी जो खासम खास वोट बैंक है ना उनको मजबूत करने के लिए उनको बाड़ देंगे मैं जड़ा साता रखके भाई बैंनों को पूछना चाहता हूँ क्या आप ऐसा होने देंगे आप ऐसा होने देंगे क्या आपको इस प्रकार की नितिया मंजूर है ऐसा सोचने वाले लोग देश की राज में होने चाहिए मोधी का प्रयास है कि देश में हर बहन के नाम पर कोई न कोई प्रॉपर्टी हो इसलिए गर बहनों के नाम पर दिये जा रहे है जन जन खातों से करोडों बहनों को पहली बार बैंक खाते खुले अब बीजे भी सरकार उसमें सीधा पैसा डालती है मोधी अपनी बहनों को ड्रोन पाइलोट बनाने में जुटा है मोधी ने तीन करोड बेहनों को लगपती दीदेई बनाने की गारंटी दी है लेकिन कॉंग्रेस के साजादी की चली तो कॉंग्रेस माता और बेहनों की ख़वाई उनके गहनों को भी नहीं छोड़ेगी साथ को मोधी का संकल्पा हर बहन के घर तक और हर किसान के खेट तक पानी पहुँचाने का है लक्ष्वन रावियनामदाव लिप्ट इरिगेशन स्कीम हो तराली प्रोजेक्ट हो टेम्बू लिप्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट हो बांग इरिगेशन प्रोजेक्ट हो ऐसी हर सीचाई परियोजना महयूती सरकार की प्रास्पिक्ता को दिखाते हैं आने वाले पांच साल में ऐसे अनेक सीचाई प्रोजेक्ट हम पर पुरा करेंगे साथ क्यों हम खेती में सहकारिता का व्यापक विस्तार कर रहे इसलिए पहली बार अलग सहकारिता मंत्रा ले बनाया गया है हमारी सरकार ने गन्ने के एफारपी में रिकॉर्ड बुद्धी की पहली बार शक्कर की हमारी सरकार इसे नौल पर इतना जोर दे रही है इसका सीधालाब गन्ना किसानों को हो रहा है पी-एम किसान सम्मान निदे के करीब पंदरा सो करोड रुपिये यहां सातारा जिले के मेरे किसान बाहियों के खाते में जमा हुए है साथ कि बीजेपी अपनी विरासत को भी सान से आगे बढ़ाने में जूटी है इसलिए जो हमारे किले हैं उनको भी सजा या सम्मारा जा रहा है यहां कनेक्टिविटी पर बहुत काम हो रहा है हम यहां जो हमारे आस्ता के सान है जो दरोरे हैं वह आना जाना आसाम बना रहे मेरा आप से आगर है साथ मै को हत बुहर बूथ पर कमल खिलाना चाहिए बारी मतदान होना चाहिए और आपको मैं गारंटी देता हूँ आपका सपना यह मेरा संकल्प है और आपका सपना पुरा करने के लिए मेरा बीजन भी है और जीवन भी उसी के लिए है ट्वेंटी फोर बाई सेवन ट्वेंटी फोर बाई सेवन फॉर ट्वेंटी फोर्टी सेवन इस मंत्र को ले करके मैं काम कर रहा हूँ आप घर घर जाईए मत्दान के लोगों को प्रेरित के लिए जादा से जादा पॉलिंग बूट पर जादा से जादा बोटिंग पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ने के लिए गर्मी कितनी ही क्यों न हो देश के लिए हम समय निकाले मत्दान अवश्य करे क्या आप मत्दान बढ़ाएंगे घर घर जाएंगे पॉलिंग बूट जीतेंगे अच्छा मेरा एक काम और करेंगे मेरा एक परसनल काम करेंगे अब जरा हाथ उपर करके बताएं तो मैं मानू करेंगे करेंगे अच्छा घर घर जाएगा और कहिएगा कि मोदी जी सातारा आये थे और परिवार के सब को नमस्कार कहा है मेरा नमस्कार पहुँचा देंगे बहुत बहुत धन्यवाद आदर निये प्रधान मंतरी नरेंद्री जी मोदी जानंतर अपला सगयाद आदर आदर नरेंद्री नरेंद्री इस्ता आदा आपला सगयाद च्रधान नोरी जी मोदी जींड परेंद्रेंद्र्ध करिक्षावाद आदर्धा यादर ुए। सातार कराना माजान बश्कार सातारा हर देश भक्त के लिए हर भारत भक्त के लिए किसी तीर्ट स्थल से कम नहीं है यहां आपने छत्रपती उद्यन राजे भोसले जी को उमिद्वार बनाया है मेरे साथ ही कहते थे कि मोदी जी सतारा आने की जरुद नहीं आप बहुत दोर दूप करते हैं नहीं आएगा उस चलेगा मैंने सामने से कहा सातारा मैं बगवा पहले भी लहराता था और लहराता ही रहेगा मैंने कहा नहीं भाई मुझे तो आप सभी परिवार जरों के दर्शन की इच्छा है और मैं आज यहाँ आपके दर्शन करने आया हूँ आपके आसिरवार लेने के लिए आया हूँ और आपने जो भरोसा अपने इस सेवक पर जताया है उसकी जवाबदरी आप साफ साफ है आरिज जोश उत्सा उमांग यह साफ मतलब है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साफ्यों यह मेरा सोभाग्य है कुछ बाते याद आ जाती है जब यहाँ आता हूँ तो 2013 में जब भारती जनता पार्टी ने मुझे प्रदान मंत्री पत्के उमिद्वार के लिए गोशित किया तब तो चुनाव गोशित नहीं हुए थे लेकिन जब मुझे गोशित गया तो मैं राइगड के कीने पर चला गया और कोई भी काम शुरू करने से पहले मैं चत्रप्रदी सिवाजिय महराज की समाधी के सामने ज्यानस्त होकर उस पवित्र भूमी पर बैठा था और उस समय शत्रप्रदी सिवाजिय महराज की समाधी स्तल से मुझे जो प्रेना मिली जो उर्जा मिली उस पवित्र माटी ने मुझे जो आशिरवाद दिये उसी की बदौलत पिछले दस साल उनी आजर स्वाज विचारों को जीने का प्रयास करता हूँ आपके लिए इसने कुछ करने का प्रयास करता हूँ साथियों सातारा ने शत्रप्रदी सिवाजिय महराज के सूशासन को देखा है सातारा की ये भूमी शावरिय की भूमी है आज मिलिटरी अप्षिंगे गाँ हो या सातारा का कोई भी सैनिक परिवार हो आत्म निर्बर होती भारत की सेनाओं को देखकर वो सबसे ज़्यादा खुश है आज हमारी सेना के पास एक से बढ़कर एक मेडिन इंडिया हत्यार है अब आप ही बताईए भाईयो बेनो ऐसे काम करके मोदी ने जिनकी दुकाने बंद कर दी वो खुश होंगे क्या वो खुश होंगे क्या हत्यारों के जिन दलालों को कॉंग्रेस की सरकार बहुत अच्छी लगती थी वो कभी भी मोदी की वहवाई करेंगे क्या साथियों मोदी ने सहिनिक परिवारों को एक और गारंटी वन रैंक वन पैंशिन की दी थी और मोदी ने ये गारंटी भी पूरी करके दिखाई कोई कैसे भूल सकता है कि कॉंग्रेस ने 40 साल तक सहिनिक परिवारों को वन रैंक वन पैंशन ओ और ओपी उससे बंचित रखा सिरप 500 करोड रुपिय का जमा एने जुन जुना दिखा कर कॉंग्रेस कहती थी OROP लाएंगे यहने आँख में दुल जौकने में इनकी ऐसी मास्टरी है आज बीजेपी सरकार OROP के एक लाख करोड रुपिये अब सोचिए वो 500 का खेल खेल थे 500 करोड का आज एक लाख करोड रुपिय से ज़्यादा अपने पूर्व सैनिकों को दे चुकी है महाई और बेहनो देश 1947 में आजाद हुआ कॉंग्रेस ने गुलामी की मानसिक्ता को फलने फुलने दिया पूरी दुनिया चत्रपती सिवाजी महाराज की नव सेना का लोहा मानती थी आज भी विश्व में जब भी नव सेना की दुनिया में चर्चा होती है जो चत्रपती सिवाजी महाराज का नाम लिया जाता है लेकिन इतने सालों तक आजाद भारत की नव सेना के जंडे में अंग्रेजों का निशान था NDA सरकार ने मोदी ने हा करके उस अंग्रेजी के निशान को हताया हता करके रुका ने मोदी ने तै किया कि जंडे का ताकत तब बढ़ेगी कि हमारी नव सेना के जंडे में अब चत्रपती सिवाजी महाराज के पती को स्थान दिया जाएगा और दिया डंके की चोड़ पर दिया हमारी सरकार ने मराता सेना उद्वारा बनाए गए एतियासिक कीलों को भी यूनेसको की वर्ल्ड हैरिटेज साइट में शामिल करने के लिए नामांकन किया है महाराज का लोगड हो सिंदु दूर्ग हो या फिर मराता सेना उद्वारा बनाया गया तमिल नारु का तमिल नारु का जिंजी फोट हो इन सभी को वर्ल हैरिटेज साइट की लीस में लाने का हम प्रयास कर रहे हैं मराता बिरास्त की शान दुनिया में बढ़ेगी तो हम सब को गर्व होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए गर्व होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए दुनिया में गंका बज़े तो घर्म होना करें नहीं हो रहते ही है लेकिन कॉंग्रेस को तकलीब होती है कि मोद ये सब काम क्यों कर रहा है साथियों सातारा ने बाबा साब आम बेड कर महत्मा फूले और सावीत्रिवाई फूले के सामाजिक न्याय को गड़ने में बड़ा योगदान दिया है एंडिये सरकार ने दस वर्सों में इसी प्रेणा को सुषासन का अधार बनाया है आप देखिए कॉंग्रेस दे सब्तर साल में से साट साल देश पर शासन किया लेकिन बाबा साब आम बेड का संविदान जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होता था तीन सो सत्तर की दिवार बनाई हुई थी आपके आशिरवात से आपके सेवक मोदी ने आर्टिकल 370 को द्वस्त कर दिया कब्रिस्तान में गाड दिया मोदी ने आर्टिकल 370 हताया आप मुझे बताईए आपको गर्व होता है कि नहीं होता है तीन सो सत्तर हता करके देश की सान बड़ी कि नहीं बड़ी देश की एक्ता को ताकत मिली कि नहीं मिली ये गारंटी मोदी ने आपको दी थी और मोदी ने वो गारंटी पूरी कर दी अब जम्मू कश्मीर में मैं जरा जो लोग आरक्षन के नाम पर जूट बोल बोल करके हमारे देश के लोगों को गुमरा करने में लगे है मैं जरा चूबने वाला एक सवाल उनको पूछना चाहता हूँ इतने आरक्षन के गीत गा रहे हो कि अजम्मू कश्मीर में रहने वाले आदिवासी जम्मू कश्मीर रहने वाले दलीत कि अब वो आरक्षन के हकदार थेग नहीं थे जब देश के दलितों को आरक्षन मिल सकता है देश के आदिवासियों को आरक्षन मिल सकता है तो जम्मु कश्वीर में मेरे दलित भाई बैनों को मेरे आदिवासि भाई बैनों को आरक्षन से बंचित क्यों रखा गया संभिधान वहाँ पर लागू गो ने किया क्योंकि वोट बेंक की राजनिती आप पर हावी रही है भाई यो बेनों तिन सो सत्तर हटाकर बाबा साब आम बेड़ करके संभिधान को जम्मु कश्वीर में भी लागू कर दिया बहां मेरे दलीज भाई बेनों को आरक्षण का अधिकार मिला आदिवासी भाई बेनों का आरक्षण का अधिकार मिला ओबीसी भाई बेनों का अधरक्षण का अधिकार मिला वो हक मिल रहा है जिंदुस्तान के हर मैलाओ को मिल रहा है वाज जम्मु कश्मिर में आज जादी के इतने सालों के बाद मिल रहा है बाई और बैनो हमारी सरकार में ही मेरे देश वासियों को मुप्त राशन मुप्त इलाच पक्कादर बिजली पानी अंगिनित्स विदाएं आखरी वेक्ती तक पहुचाने के लिए मोदी ने अपना पल पल खपाया है और इलाब पाने वालों में जादर कतर कौन लोग है कौन लोग थे जो इन चीजों से वंचित थे इन सारे लाब को पाने वाले सब से जादा मेरे दलीद भाई बेहन है मेरे आदिवासी भाई बेहन है मेरे होबी सी पिसे परिवार है अब बीजेपी एंडिये की सरकार इन्हें प्रात्पिक्ता दे कर काम कर रही है साथियों हमारी सरकार नहीं आरख्षन जो पोलिटिकल आरख्षन की बबत्ता है पहले जब अटल जी की सरकार थी तब उसका कारकाल बढ़ा दिया था और जब मोदी को अपने अउसर दिया मोदी ने फुर उसकारकाल को बढ़ा दिया ये हमारा कमिट्मेंट है हमने OBC कमिशन को सम्मेदानिक दर्जा दिया लेकिन कॉंग्रेस के इरादे क्या है ये हमने करणा तका में देखा है क्या कर रहे चत्रपती सिवाजी महाराज की दर्ती से में तो आपको जगाने आया हूँ भाईयो ये क्या खेल कर रहे जड़ा चोग जाएंगे आप सुन करके बारत का सम्मेदान दर्म के आधार पर आरक्षन की मनाई करता है बाबा साब हम बेड़कर दर्म के आधार पर आरक्षन की मनाई करते है लेकिन उन्होंने क्या क्या करना टका में OBC को जो आरक्षन मिला हुआ है 27% उन्होंने रातो रात सभी मुसल्मानों को OBC गोशिप कर दिया एक फत्वा निकाल दिया कागेज पर ठप्पा मार दिया और रातो रात OBC के हग के जो 37% आरक्षन था उसमसे डाका डाला और अधिक्तम उन्ही को दे दिया अब कॉंग्रेस सम्मिदान बदल कर यही फॉर्मूला पूरे देश में लागू करना चाहती है लेकिन कॉंग्रेस और इंडिया गाड़ी वाले कान खोल करके सुन लीजिये जब तक मोदी जिन्दा है जब तक जनता जनार्ण का मुझपरा सिर्वाद है धर्म के नाम पर आरक्षन लाने की आपकी कोशिश सम्मिदान को बदलने की आपकी कोशिश मेरे जिन्दा रहते आप नहीं कर पाओगे लिख के रखना साथियों मैंने सोशल मिडिया का उप्योग हमेशा जनता जनार्ण से जूड़ने के लिए किया है आपकी इच्छाओं आकांच्छाओं को जानने के लिए किया है आप तक सरकार का कोई कारकम पहुंच रहा है या नहीं उसके सुधार की गुंजाइच क्या है ऐसी फिर्बे के लिए मैंने सोशल मिडिया का उप्योग किया है लेकिन ताजा घटनाएं परिशान करने वाली है लोग तंत्र पेमी हर व्यक्ति को सर्मशार करने वाली है जो लोग बाजपा से NDA से मुद्दों के अधार पर सच्चाई के अधार पर अपने कारे के अधार पर आमने सामने राजनितिक लड़ाई नहीं लड़ पा रहे हैं वो अब सोशल मिडिया पर फेक विडियो फ़ला रहे हैं हमारी पार्टी के अलग अलग नेताओं के आवाज में आर्टिफिशल इंटेलिजन्स का उप्योग करके कभी मेरी आवाज कभी हमारे अमिद भाई की आवाज कभी हमारे नड़ा जी की आवाज कभी हमारे मुख्यमंत्रियों की आवाज और जो कभी हमने सोचा भी ना हो ऐसे बाग के हमारे मुँ में रख करके आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं ऐसी खबरों से ऐसे विडियों से समाज के अंदर तनाव पैदा करने का शडियंत्र चल रहा है देश में अगर शांती पूर्ण चुनाव चलते रहे तो इनके इरादे कभी भी सफल नहीं हो सकते और इसलिए आने वाले एक महने के अंदर-अंदर देश में कोई बड़ी हरकते करने का इनका इरादा है और मैं मैं एक बड़ी गंबीरता से इन पारोप लगा रहा हूँ समाजी तनाव पैदा करके अन्होनी गट्लाए गटे इसके खेल खेले जा रहे हैं और इसलिए मैं चत्रपति सिवाजी महाराज की सातारा की पवित्र धरती से देश वाज्यों तो कहना चाहता हूँ मिडिया के मेरे साथ योगों कहना चाहता हूँ कि लोक्तंत्र की भलाई के लिए देश में सुक्षांती के लिए देश की एक तवा के लिए कृपा करके जो भी फेट विडियो निकलते हैं उनको हम एक्सपोज करें ऐसे कोई भी विडियो कोई भी तस्वीर आपके वोर्ट से पर आए तो किसी सोचल विडिया पर दिखे तो मेरा रिक्वेस है पुलिस को जानकरी दे उसको फॉरवर करने से पहले सोचिए कहीं वो आपका भी नुक्सान कर देगी तो कि कानून बहुत कड़क है और मैं ही चाहता हूँ कि निर्दोस नागरी किसके शिकार हो जाए और इसलिए ये फेट विडियो इन सब से हमारे समाच को बचाना हमारा दाइक्व है